हेलो एब्रीवन दिव्यास पकीचिन में आपको बहुत बहुत स्वागत है आज में प्रोटीन फाइवर और आयरन से भरपूर इक पालक चिला की हेल्दी रेस्पी शेयर कर रही हूं इसे बनाना बहुत ही आसान है आप कभी भी बनाके इसे ब्रेक्फॉस में फटा फट अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आती है तो प्रीज लाइक करें शेयर करें और शब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले तो चली देखते हैं इसे बनाते कैसे है है हल्दी पालक चिला बनाने के लिए ये मैंने 200 ग्राम पालक ले लिया है इसको मैंने अच्छी तरह से दो लिया है दो के और इसको ऐसे बारिक फाइन काट के रख लिया है अब देख सकते हो ऐसे बारिक बारिक काट के रख लेंगे अब इसमें कुछ इंग्रेडियन्स मिक्स करेंगे इसमें एक प्याज है इसको बारिक चॉप करके दाल देंगे टमाटर दाल देंगे एक या काली मिश कप पाउडर दाल दिया हैं और अदर कलेसुन का पेस्ट दालंगे 2 टी स्पून और यहां पर नमक दालेंगे नमक अपने साथ के धनशार दाल दें और एक यहां पर मैं एक कब बेसन दाल रही हूं सब चिज़ों को हातों से अच्छी तरह से सको मेक्स कर लेंगे थोड़ा थोड़ा सा पानी दालेंगे बहुत ज्यादा इसमें पानी नहीं दालेंगे और इसका ऐसा बैटर बना लेंगे इसकी Ranger सिंस्टनसी मैंने असी रखी है बहुत ज्ञादे पतली भी नहीं रखेंगे और बहुत ज़दी थिक भी नहीं रखेंगे अब गैस पे मैंने यहां पे पैन रख दिया है इसको थोड़ा सा तेहीं लगा के इसको तरह बां यहां पर दो लैडर फुल लेकर और चीला 첩ी केम फ्लैम मैंने लो मीडियम रखा है अब इसके किनारे पर तोड़ा सा ओयल लगा देंगे बीच में भी थोड़ा सा ओयल लगा देंगे जब ये सूक जाएगा तो UH अब इसको कवर कर देंगेAdam कवर करके दोतिन मिनटेट एक साइट से पकंद देंगे दो-तिन प्रेम लो मीडियम ही रखें नहीं तो ये अंदर से कच्छा रह सकता है अब इसको पलट दिया है आप देख सकते हो बहुत अच्छा कलर आ गया है अब इधर से भी मैंने उलट पलट कर लिया है दोनों साइड से इसको उलट पलट करते जाएंगे और ऐसे चीला बनाएंगे चीले को कम से कम चार मिनट तक पकाना है दो मिनट persönlich एक साइट से और दो मिनट एक साइट से ऐसे निकाल के रख लेंगे अब इसको आप चाहो तो ऐसे बीज बी हो ने से उत्लिप मेछा में बीगे होर्फ कर सकते ऋंतों तो यह मैंने चिटः चिट के मैं इसको कार दिया है thanks for watching मिलते हो नेक्स वीडियो में तब तक लिए बाबा